नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें। और अपने सभी मित्रों से इस चैनल के बारे में जरूर बताएं। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात और बता दूं मैं आप लोगों को कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा पीसीएस प्री की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग आलू बोर्ड जो ये वेबसाइट है यहाँ पर जाकर के निःशुल्क मॉक टेस्ट दे सकते हैं बिल्कुल फ्री में। जिस तरीके से लोक सेवा आयोग में प्रश्न पूछे जाते हैं कि उसी के हिसाब से मॉक टेस्ट तैयार किया गया है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। आप लोग केवल ईमेल डालिए, पासवर्ड डालिए, एक मोबाइल नंबर डालिए, उसके बाद में कुछ इस तरीके इस तरीके से जो वेबसाइट है देखिए यहाँ पर खुल जाएगी और यहाँ पर टेक टेस्ट में जाएंगे यहाँ पर, तो जब इसको क्लिक करेंगे तो ये जो पेज है वो खुल जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर आप लोग इंग्लिश या हिंदी किसी भी भाषा में चुन सकते हैं जिस भाषा में आप लोग देना चाहते हो। निगेटिव मार्किंग भी है जो कि लोक सेवा आयोग में अब आजकल होता है निगेटिव मार्किंग, सब कुछ यहाँ पर दिया है। तो आप लोग इसमें भाग लें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। अगर आप लोग इसमें सत्तर कर दे रहे हैं तो ये ये मान करके चलिए कि जो पीसीएस की जो परीक्षा होगी लोक सेवा आयोग की उसमें आप नब्बे करेंगे। प्रश्नों का जो स्टैंडर्ड है जो वो माना कि वो काफ़ी अच्छा है। और टेस्ट जब खत्म हो जाएगा तो उसके बाद में सभी प्रश्नों के उत्तर बताए गए हैं और उनकी विस्तृत व्याख्या भी बताई गई है। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचना को। आज की सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की आज के समाचार पत्रों में काफी कुछ सूचनाएं हैं, लेकिन मुख्य सूचना ये है कि जो UPSSSC है वो पारदर्शिता पर काम कर रहा है और ऐसा चेयरमैन का बयान है। उन्होंने ये बताया है कि नॉर्मलाइज्ड नंबर जो है वो बताए जाएंगे, विद्यार्थियों के जो रा स्कोर है वो बताया जाएगा और ओ एम आर की ओ एम आर भी वेबसाइट से विद्यार्थी डाउनलोड कर सकेंगे ताकि उनको पता चल सके कि जो ये हमारी ओ एम आर है और उसके साथ में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। अन्यथा होता यह है कि बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं वो बार बार आर टी आई के तहत सूचनाएं मांगते रहते हैं, तो उससे भी UPSSSC को परेशानी होती है। ये देखिए, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, भरोसा बढ़ाने के लिए पीईटी की ओ एम आर सीट भी देगा आयोग, अभ्यर्थी ओ टी पी से डाउनलोड कर सकेंगे शीट। ये उनका बयान है प्रवीण कुमार का, आजकल लगातार साक्षात्कार दे रहे हैं और उनके जो बयान है वो समाचार पत्रों के माध्यम से आ रहे हैं। लिखा है, आयोग ओ एम आर भी उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है, अभ्यर्थी ओ टी पी के जरिए ओ एम आर सीट डाउनलोड कर सकेंगे। प्रवीण कुमार चेयरमैन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। नीचे लिखा है कि कई प्रतियोगी परीक्षाओं में ओ एम आर सीट में हेराफेरी व छेड़छाड़ के लगने वाले आरोपों को देखते हुए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग किसी भी विवाद से बचने के लिए बड़ी पहल करने जा रहा है। आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के नॉर्मलाइजेशन स्कोर व व्यक्तिगत स्कोर के साथ मूल ओ एम आर शीट भी उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। ऐसे में अभ्यर्थियों को अपनी ओएमआर सीट के लिए आरटीआई या कोर्ट की शरण शरण नहीं लेनी पड़ेगी। आयोग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि आयोग पीईटी की लिखित परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी करके ऑनलाइन आपत्तियां मांगने की योजना पर काम कर रहा है और इसके साथ ही ओएमआर सीट की स्कैनिंग का काम भी शुरू करने की तैयारी है। इसके लिए एक माह का लक्ष्य तय किया गया है। स्कैनिंग पूरा होने के बाद अभ्यर्थियों के स्कोर नंबर आ जाएंगे। ये पूरी कार्रवाई 15 अक्टूबर तक पूरी हो जानी चाहिए। यह कार्रवाई पूरी यह पूरी कार्रवाई 15 अक्टूबर तक हो जानी चाहिए। तो क्या मतलब परिणाम में देरी हो सकती है इस लाइन से? तो ये कि ये अर्थ नया निकल करके आता है। और अभ्यर्थियों को वर्तमान में परीक्षा के समय ओएमआर की कार्बन प्रति मिलती है, जो कई बार अस्पष्ट होती है। मूल ओएमआर अपलोड किए जाने से हेरा फेरी की किसी भी हरकत पर अंकुश लगेगा और गड़बड़ी आसानी से पकड़ी जा सकेगी। अगर आप लोगों ने सी टेट की परीक्षा दी हो तो सी टेट में आपकी बिल्कुल मूल जो ओएमआर होती है बिल्कुल स्पष्ट स्कैनिंग उसकी करी जाती है, वो विद्यार्थियों को मिल जाती है और विद्यार्थी जो है वो अपनी मूल ओएमआर से ही जो उत्तर कुंजी जारी होती है उसका मिलान करते हैं। तो ये अगर ऐसा होता है तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा विद्यार्थियों के लिए। वहीं पर जब से मैंने कल एक वीडियो बनाया है कि जो UPSSSC है उसकी योजना है पंद्रह गुना विद्यार्थियों को पास करने के लिए लगभग एक लाख बीस हज़ार विद्यार्थियों को पास कराया जाएगा। उसके बाद बहुत सारे जो विद्यार्थियों की मिली जुली प्रतिक्रिया आ रही है और विद्यार्थी ये मांग कर रहे हैं कि कम से कम लेखपाल भर्ती में दो लाख अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में बिठाना चाहिए और इसके लिए विद्यार्थी ट्विटर अभियान भी चलाएंगे। विद्यार्थियों ने कल ही बहुत सारे विद्यार्थियों ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को बहुत सारी ईमेल्स की हैं और अगर आप लोग भी चाहते हैं कि जो लेखपाल भर्ती में ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को परीक्षा देने का मौका दिया जाए तो आप लोग भी आयोग की जो ग्रीवांस सेल है उसमें जा कर के आप लोग ईमेल कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा और ट्वीट कर सकते हैं। इसके लिए मुख्यमंत्री उत्तर और उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और जो प्रवीण कुमारी ट्रिपल एस सी सभी को टैग भी कर सकते हैं। ये बात तो है कि अगर केवल एक लाख बीस हज़ार विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा तो कट ऑफ तो थोड़ा सा ज़्यादा जाएगी ही। <coughs> अगली सूचना है कनिष्ठ सहायक भर्ती का इंटरव्यू स्थगित। फिर बता दूं, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों मित्रों सभी को बताएं इस चैनल के बारे में और सब्सक्राइब करवाएं। यहाँ पर लिखा है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक भर्ती 2016 में प्रस्तावित साक्षात्कार, इसके बारे में तो परसों ही नोटिस जारी हुई थी और मैंने इसके बारे में बताया हुई था आप लोगों से। और ये जो साक्षात्कार है वो स्थगित कर दिए गए हैं, अभी फिलहाल साक्षात्कार नहीं होंगे और इसकी जो कोई तारीख है वो भी अभी तक घोषित नहीं की गई है। UPSSSC की कुछ और भी जानकारियाँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना दे दूं मैं आप लोगों को कि प्रयागराज में युवा मंच के नृत्य के बैनर तले रोजगार आंदोलन हो रहा है एक सितंबर 2021 को बालसन चौराहा प्रयागराज, उसमें नई शिक्षक भर्ती की मांग है, बावन हजार पुलिस भर्ती की मांग है। यूपी ट्रिपल एस सी की सभी लंबित भर्तियों को पूरा करने के लिए, जूनियर शिक्षक की जो तारीख घोषित करने के लिए, इकतालीस सौ दो टेक्नीशियनों के पदों का जो विज्ञापन निरस्त कर दिया था उस विज्ञापन को बहाल करने के लिए, जेई ए की भर्ती के लिए, यूपीएसआई 2016 में विद्यार्थियों की नियुक्ति के लिए और पुलिस भर्ती 2015, 2018 जितनी भी भर्तियों से संबंधित जितनी विद्यार्थियों की समस्याएं, लगभग सभी समस्याओं को इसमें लिखा गया है। एलटीजीआईसी के नए विज्ञापन के लिए, बीपीएड की भर्ती करने के लिए, उर्दू शिक्षकों की भर्ती करने के लिए, अन्य सभी मुद्दों के लिए। तो इन मांगों को लेकर के जो युवा मंच है वो 1 सितंबर को बालसन चौराहा प्रयागराज में जो है ये आंदोलन कर रहा है और इसके लिए लगातार मुख्यमंत्री और अन्य लोगों को जो है वो पत्र भी लिखे जा रहे हैं। कल ही युवा मंच ने एक पत्र और लिखा है, राजकीय पॉलिटेक्निक के प्रवक्ता के प्रस्तावित 2400 पद राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में अनुदेशकों के 80% रिक्त पद पड़े हैं और इन सभी तकनीकी संस्थानों में समस्त रिक्त पदों को भरने के संदर्भ में ये मांग उठाई गई युवा मंच की तरफ से कि जितने भी 80% जो पद रिक्त हैं इनमें जल्द से जल्द भर्ती की जाए। वहीं आज प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एक ट्विटर अभियान भी है, यहाँ पर देख सकते हैं 29 अगस्त 11 बजे ट्विटर अभियान है। चूंकि यह लगभग लगभग साफ हो चुका है कि इस साल जो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आनी है, इसीलिए विद्यार्थी अब एक बड़ा ट्विटर अभियान आज चलाएंगे। हैशटैग आप लोग देख सकते हैं no UPPRT underscore no BJP, तो इस तरीके से करके आप लोग भी इसमें भाग ले सकते हैं। अगली सूचना भी यूपी ट्रिपल एस सी की है। आबकारी कांस्टेबल भर्ती पर जानकारी तलब की गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार व अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से जानकारी मांगी कि 2016 की आबकारी कांस्टेबल भर्ती में स्क्रीनिंग टेस्ट का अनुमोदन क्यों नहीं किया गया। याचिका की सुनवाई 13 सितंबर को होगी और यह आदेश न्यायमूर्ति यशवंत वर्मा व अभिषेक वर्मा 13 की अन्य की याचिका पर दिया गया है। याचिका का कहना है कि 5 मई 16 की आयोग ने 405 आबकारी कांस्टेबलों की भर्ती निकाली थी 5 मई 2016 को और भर्ती निकाली थी, इसकी परीक्षा भी हो गई, नियमावली में बदलाव भी किया गया कि स्क्रीनिंग टेस्ट से भर्ती की जाएगी, लेकिन स्क्रीनिंग टेस्ट किया भी गया, किंतु इतने साल बीत गए, आखिरकार इनका परिणाम क्यों जारी नहीं हुआ, ये मांग की गई है और इसका जो इसके बारे में हाईकोर्ट ने जो है वो जानकारी भी तलब की है। अच्छा, आजकल लोक सेवा आयोग के संबंध में बहुत सारी सूचना आई थी। कल ही एक, एक सूचना आई थी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, ये कल का समाचार पत्र था कि नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं पीसीएस के चयनित, यानी पीसीएस 2018 का अंतिम चयन परिणाम जारी हुए एक वर्ष का समय पूरा हो गया है, लेकिन जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी के पद पर चयनित अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए अब तक भटक रहे हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से नियुक्ति की संस्तुति काफी पहले भेजी जा चुकी है, लेकिन विभाग नियुक्ति पत्र जारी नहीं कर रहा है। आयोग ने पीसीएस 2018 का परिणाम 11 सितंबर को जारी किया था। ये तो बात हो गई पीसीएस 2018 में ये जो भर्ती हुई थी जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी के पद की। इसके पहले दो दिन पहले समाचार पत्र के माध्यम से जानकारी दी गई थी कि आर ओ ए आर ओ दो के विद्यार्थी भटक रहे हैं। अब एक और विद्यार्थी जो भटक रहे हैं उनके बारे में आज जानकारी दी गई। आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह, पी सी एस दो हज़ार अठारह के बाद अब नंबर आ गया पी सी एस दो हज़ार उन्नीस, यानी कि सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस, यानी ये देखिए नीचे लिखा हुआ है कि सहायक अभियंता के एक सौ उनतीस चयनितों की ज्वाइनिंग अटकी। तो केवल परिणाम निकालने से कुछ नहीं होता है। और यहाँ पर देखिए लिखा सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के तहत सहायक अभियंता के पदों पर औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थी की नियुक्ति अटकी हुई है। परीक्षा परिणाम जारी हुए पांच माह बीत चुके हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक सप्ताह पहले औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें शासन को भेजी हैं। नियुक्ति की संस्तुति के बाद अब चयनित अभ्यर्थियों का मेडिकल परीक्षण, पुलिस वेरिफिकेशन होगा और इसके बाद में ज्वाइनिंग मिलेगी। आयोग ने तेरह अगस्त से सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के तहत सहायक अभियंता के दो सौ इक्यासी पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू की है। वहीं सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा दो हज़ार उन्नीस के तहत सहायक अभियंता के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को अब तक नियुक्ति ही नहीं मिल सकी है। आयोग ने सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस का परिणाम इस साल छब्बीस मार्च को जारी किया था। मुक्त विश्वविद्यालय परीक्षाओं का परिणाम हो गया घोषित। राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय ने सत्र जून दो हज़ार इक्कीस की परीक्षाओं का परिणाम शनिवार को घोषित कर दिया। विश्वविद्यालय ने पहली बार ओ एम आर सीट पर परीक्षा का आयोजन कराया था। अगली सूचना है टीजीटी और पीजीटी की। टीजीटी पीजीटी में बहुत सारे विद्यार्थियों ने गड़बड़ियां कर दी हैं। किसी ने सीरीज भरने में गड़बड़ी कर दी है, किसी ने केंद्र भरने में गड़बड़ी कर दी है, किसी ने कुछ गड़बड़ी कर दी है और ये भर्ती आती है चार पाँच साल बाद। अब जिनसे गलती हो गई है तो अब ये विद्यार्थी परेशान है। ये विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि ओ एम आर में संशोधन का मौका दिया जाए, यानी कि केंद्र या रोल नंबर का डिजिट या रजिस्ट्रेशन का डिजिट, केंद्र संख्या का डिजिट, जो कुछ भी गलतियां हुई हैं उसको मौका दिया जाए। और इसीलिए ये विद्यार्थी कल जो है उप मुख्यमंत्री से मिलने गए थे। इन्होंने ये कहा कि इसके पहले भी मौके दिए गए हैं, खासतौर से एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती में। यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है कि पहले तो ये तस्वीरें देख लीजिए, ये तस्वीरें में है, ये जो विद्यार्थी हैं ये ज्ञापन दे रहे हैं उप मुख्यमंत्री को। अब न्यूज़ देखिए, लिखा टीजीटी पीजीटी परीक्षा में ओएमआर सीट भरने में हुई गलतियां सुधार के लिए उप मुख्यमंत्री से मिले अभ्यर्थी। प्रदेश में बीते दिनों हुई टीजीटी पीजीटी की परीक्षा को लेकर के कुछ अभ्यर्थी शुक्रवार शाम उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा से मिले। अभ्यर्थियों का कहना है कि परीक्षा के दौरान ओएमआर सीट भरते हुए उनके स्तर पर कुछ गलतियां हो गई हैं, जिसके चलते उनकी उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन नहीं हो पा रहा। अभ्यर्थियों की ओर से डॉक्टर दिनेश शर्मा को ज्ञापन सौंप कर सुधार के लिए एक अवसर दिए जाने की गुजारिश की गई है। आगे लिखा कि अभ्यर्थियों का कहना है कि परीक्षा के कारण मानसिक दबाव के चलते ये गलतियां हुई हैं, यह मानवीय चूक के चलते उनका भविष्य कहीं खराब ना हो जाए। अभ्यर्थी उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा के ऐशबाग कन्हैया लाल रोड स्थित आवास पर सुबह ही पहुंच गए थे। सुबह सात बजे वह दरवाजे पर मिलने के इंतजार कर रहे थे। दस बजे उनकी मुलाकात उप मुख्यमंत्री से हुई। हालांकि उसी समय उप मुख्यमंत्री को कैप्टन मनोज पांडे उत्तर प्रदेश सैनिक स्कूल में राष्ट्रपति के पूर्व प्रस्तावित कार्यक्रम में शिरकत करने जाना था। ऐसे में शाम को इन विद्यार्थियों की मुलाकात हुई और लिखा है कि उप मुख्यमंत्री की तरफ से पूरे प्रयास का आश्वासन दिया गया है और उन्होंने विभागीय अधिकारियों को भी इस प्रकरण में सहयोग करने को कहा है। अभ्यर्थियों ने दावा किया, अभ्यर्थियों ने बताया कि 2018 में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में जो एलटी ग्रेड के लिए परीक्षा कराई गई थी, उस दौरान भी ओएमआर सीट भरने में अभ्यर्थियों के स्तर पर गलतियां हो गई थी, सुधार के लिए मौका भी दिया गया था। तो अभ्यर्थियों का कहना कि इन मामूली त्रुटियों के चलते उनका भविष्य अंधकार में आ गया है और अभ्यर्थी और उनके परिवार बेहद चिंतित हैं। संविदा पर 300 ड्राइवर और कंडक्टर इत्यादि भर्ती किए जाएंगे। सिटी ट्रांसपोर्ट में संविदा पर 300 ड्राइवर और कंडक्टरों की भर्ती होगी। संविदा पर ड्राइवर भर्ती के लिए दुबग्गा डिपो में आवेदन लिए जाने की प्रक्रिया शुरू हो रही है। वहीं संविदा परिचालक के पद पर जल्द ही मंडलायुक्त की मंजूरी मिलने के बाद भर्ती शुरू होगी। दोनों पदों पर भर्ती के लिए शैक्षिक योग्यता व अनुभव के बारे में जानकारी दे दी गई है। सिटी ट्रांसपोर्ट के एमडी पल्लव बोस ने बताया कि तत्काल में 25 संविदा चालकों की भर्ती होगी। इसी तरीके से ड्राइवर पदों पर 30 सितंबर तक दुबग्गा डिपो में आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। सीएनजी बसों के अलावा वर्तमान में 40 इलेक्ट्रिक बात हो रही है लखनऊ की। इसी तरीके से अन्य जिलों में भी जो भर्तियां वो चल रही हैं। जैसे मैंने प्रयागराज के बारे में भी अभी कुछ दिन पहले वीडियो बनाया था कि प्रयागराज में भी भर्ती चल रही है। फटाफट कुछ और खबरें भी देख लेते हैं। जैसे लिखा, दो माह बाद देश में सबसे ज्यादा संक्रमित छियालीस हजार सात सौ उनसठ। कल के समाचार पत्रों में जानकारी दी गई थी कि अमेरिका में एक लाख से ज्यादा, मेक्सिको में पैंतीस हजार, रूस में अलग अलग जो देश हैं वहां पर बहुत ज्यादा कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है। इसी तरीके से अब भारत से संबंधित जो सूचनाएं वो आने लगी हैं। लिखा है कि देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार फिर तेज होती दिख रही है। पिछले चौबीस घंटे में छियालीस हजार सात सौ उनसठ नए केस सामने आ गए, जो दो माह में सबसे ज्यादा है। चार सौ छियानवे संक्रमितों की मौत भी हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में कोरोना की दूसरी लहर अभी भी जारी है। त्योहार के साथ साथ बाजारों में भीड़, कोविड नियमों की अनदेखी काफी नुकसानदायक हो सकता है। वहीं पर लेकर अमेरिका में बच्चों में संक्रमण जो है वो बेकाबू हो चुका है। कोरोना महामारी से बुरी तरह प्रभावित रहा अमेरिका अब डेल्टा स्वरूप की चपेट में आ चुका है। यहाँ बच्चों में संक्रमण तेजी से फैल रहा है और अस्पताल में भर्ती होने वाले बच्चों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। जिन अस्पतालों में पहले इक्का दुक्का बच्चे भर्ती थे, वहीं अब बच्चों के वार्ड में बेड भरे हुए हैं। अमेरिका में मिलने वाले कुल मरीजों में से चालीस फीसदी लुइसियाना में मिल रहे हैं। इनमें से ज्यादातर को टीका भी नहीं लगा है। ऐसे में अंदेशा है कि आने वाले समय में स्कूल खुलने के बाद बच्चों में संक्रमण के मामले और तेजी से बढ़ सकते हैं। वहीं अगर भारत की बात करें तो जो केरल के चौदह जिलों में लॉकडाउन की सलाह दी गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश के जिन इकतालीस जिलों में संक्रमण की दर दस फीसदी से अधिक बनी हुई है, वहां जल्द ही जमीनी स्तर पर निर्देश लागू करने के लिए कहा गया। केरल के चौदह जिलों में लॉकडाउन लगाने की सलाह दी गई है। केरल में पिछले केवल एक दिन में ये देखिए यहाँ पर लिखा बत्तीस हजार आठ सौ एक लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी की पीजी प्रवेश परीक्षा आज है। यूपीआरटीओयू यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य सेंट्रल ओपन यूनिवर्सिटी की बीएड की प्रवेश परीक्षा हो गई। इसमें अस्सी प्रतिशत विद्यार्थी उपस्थित रहे। अगली सूचना एसएससी की है। चयनित अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जांच एक तारीख से होगी। लिखा है कनिष्ठ अनुवादक 2020 के 206 अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच जो है वो इकतीस तारीख से होगी।
और यहाँ पर लिखा है, कर्मचारी चयन आयोग ने संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा 2019 के चयनित अभ्यर्थियों को दस्तावेजों की जांच के लिए बुलाया गया है। कुल 6024 अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जांच 1 सितंबर से 29 तक प्रयागराज में होगी। इसके लिए प्रवेश पत्र, तिथि, समय और पद वरीयता के लिए विकल्प फॉर्म एसएससी की वेबसाइट पर उपलब्ध है। वहीं कनिष्ठ अनुवादक 2020 के 206 अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जांच 31 अगस्त को होनी है। सीजीएल परीक्षा में दस्तावेजों की जांच के लिए अभ्यर्थियों को एक फोटोयुक्त पहचान पत्र लाना होगा, इसके बिना उन्हें शामिल नहीं किया जाएगा। एसएससी के बारे में कुछ और भी सूचनाएं दी गई हैं कि एसएससी जीडी का जो आवेदन चल रहा है उसकी जो लास्ट डेट है वो नहीं बढ़ाई जाएगी। 31 अगस्त जो है वो एसएससी जीडी की लास्ट डेट है। और इसी तरीके से डीएलएड प्रवेश के भी केवल तीन दिन बचे हैं। तो जिन विद्यार्थियों ने डीएलएड 2021 में अभी तक आवेदन करना चाहते हो और अगर अभी तक आवेदन ना किया हो तो वो विद्यार्थी भी आवेदन कर सकते हैं। डीएलएड में जो डेट है वो एक बार बढ़ाई भी जा चुकी है। वही अन्य समाचार पत्र में जानकारी दी गई है कि नियमावली के इंतजार में अटकी है पैरामेडिकल कॉलेजों में भर्ती, करोड़ों खर्च, जमीनें अधिग्रहित की गई हैं, फिर भी फायदा नहीं मिला है। सरकारी मशीनरी की लापरवाही से नहीं हो सका सुचारू संचालन। कन्नौज में जमीन खरीदी गई, कोई फायदा नहीं सरकारी। आजमगढ़ में किसानों की जमीन लेकर के भूल चुकी है सरकार। झांसी में फैकल्टी में है जो एक भी टीचर नहीं है और चल रहे हैं वहाँ पर दनादन चार टो कोर्स, पता नहीं किस तरीके से कोर्स चल रहे हैं। तो इसके बारे में बहुत सारी जानकारी लिखी है। और यहाँ पर जो अपर निदेशक है आर के सिंह, उनका बयान भी है कि अब तक भर्ती नियमावली नहीं बनी है, जिसकी प्रक्रिया चल रही है, कॉलेज भवन तैयार हो जाएं। दो जगह स्थायी प्रशिक्षकों के जरिए कोर्स का संचालन किया जा रहा है। शासन के निर्देश के तहत आगे की कार्रवाई की जाएगी। आर के सिंह। पूरा उत्तर प्रदेश कोलैप्स हो चुका है, चूंकि भर्ती करने वाले जो संस्थाएं हैं, जो अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं, उनकी भी कमी है, इसकी वजह से भी कुछ कार्य नहीं हो पाता है। क्या बहुत सारी जो भर्तियां हैं उन जिनके परिणाम जारी हो गए तो नियुक्ति में देरी होती है, रिजल्ट में देरी होती है, परीक्षा में देरी होती है, भर्ती प्रक्रिया में देरी होती है, नियमावली में देरी होती है, अनुमोदन में देरी होती है। तो इसके पीछे भी यही कारण है कि जो ये संस्थाएं होती हैं उसमें भी कर्मचारियों की कमी और कर्मचारियों की लापरवाही है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।